Hello friends, welcome to my channel Swad Sarika. आज हम बनाएंगे आलू tikki जो सबकी फेवरेट होती है। यहाँ पे मैंने एक तरह से गार्निश करके दिखाया, आगे आपको दूसरी तरह दिखाएंगे। इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने हाफ के जी आलू लिया है, इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। और वन बाउल हमने पोहा लिया है जिसको हम आलू में मिक्स करेंगे। और वन कटोरी मटर ली है, इसको हम वन नाइट के लिए भिगो के रख देंगे। ये देखिए हमारी मटर भीग चुकी है, फूल चुकी है। अब इसको हम चार से पाँच सीटी लगाकर पका लेंगे। मैंने कद्दूकस कर लिया आलू को। अब इसमें हम वन बाउल पोहा डालकर मिक्स कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। हमारे पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। अब आलू को ये देखिए अब टाइट हो चुकी है। देखिए कितना पानी इसका सूख गया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे। ध्यान रहे पहले नमक हमें नहीं डालना है, थोड़ा सा ही नमक डालना है। पहले आप नमक डाल देंगे तो आलू बहुत ही ज़्यादा पानी छोड़ देती है, इसलिए हमें बाद में ही नमक डालना है जब बनाएंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हाथों में थोड़ा सा ऑयल लेंगे। ऑयल लेकर अब इसकी छोटी-छोटी tikki बना लेंगे सर्कल देकर। ये देखिए ऐसे एक प्लेट में बनाकर रख लेंगे हम सारी। ये देखिए सारी बन गई हैं। यहाँ पे मैंने तवे में अच्छे से थोड़ा ऑयल डाल देना है और इसको गरम कर लेंगे हाई फ्लेम पे। गरम होने के बाद में इसमें हम टिक्कियाँ रख देंगे। और फ्लेम मीडियम फ्लेम या लो फ्लेम में ही पकाना है, लो टू मीडियम। ये देखिए मैंने सारी टिक्कियाँ रख दी हैं आलू की। जब तक टिक्कियाँ पकती हैं तब तक चलते हैं मटर की तरफ। ये देखिए हमारा मटर पक चुका है। अब इसको हम मैश कर लेंगे।
थोड़ा सा मैश कर देंगे। ये देखिए, ऐसा मैश होना चाहिए। अभी ये पतला है तो इसका पानी और थोड़ा सा जला देंगे हम, गाढ़ा कर लेंगे। ये देखिए, अब हमारी मटर गाढ़ी हो चुकी है। चलते हैं tikki की तरफ। देखिए हमारी टिक्कियाँ पक चुकी हैं। अब इनको हम पलट लेंगे। देखिए सारी पलट चुकी हैं। अब इसको गार्निश करने के लिए कुछ सामान लेंगे, जिसमें हम एक मूली लेंगे, उसको हमने कद्दूकस कर लिया है।
एक टमाटर लेंगे, उसको हमने बारीक चॉप कर लिया है। एक गाजर को हमने कद्दूकस कर लिया है। तीन प्याज बारीक चॉप कर लिए हैं और दो हरी मिर्च को चॉप कर लिया। दही, मीठी चटनी, हरी चटनी ली है। मीठी चटनी और हरी चटनी का वीडियो हमारे वीडियो सेक्शन में जाकर देख सकते हैं कैसे बनती है। और इसको वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। यहाँ पे मैंने चाट मसाला, नमक, लाल मिर्च और सेव लिया है।
ये देखिए हमारी टिक्कियाँ पक चुकी हैं। अब चलते हैं चाट बनाते हैं। चाट बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तीन टिक्कियों का यूज़ किया है और इसको हल्का सा हम दबा देंगे। अब इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च। अब इसमें हम मटर रख देंगे। मटर रखने के बाद फिर से हम सारे मसाले ऐड करेंगे, इस पर डालेंगे। इसमें हम हरी चटनी डालेंगे, मीठी चटनी और थोड़ा सा दही, मूली, गाजर, प्याज, टमाटर, थोड़ा थोड़ा ही इन सभी को डालना है, आप अपने हिसाब से डाल लीजिए। हरी मिर्च, इसमें थोड़ी सी सेव डाल देंगे। अब हमारी चाट बनकर रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe. Thank you.